Hello friends, welcome once again. तो गाइज़, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप Praction Networks का broadband यूज़ करते हैं, Praction Networks का आप नेट यूज़ कर रहे हैं और आपका recharge पैक ख़त्म हो चुका है, तो आप दोबारा से उसको recharge कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए हमें चलना है अपने ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको यहाँ पे एंटर करना है my dot praction dot I N. आपको ब्राउज़र पे एंटर करना है my dot praction dot I N. तो इसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे, Praction Networks के लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है सबसे पहले। तो रजिस्टर मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है, click to get one time password O T P. इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास एक ओ टी पी आएगा। ओ टी पी मेरे पास आ चुका है फ्रेंड्स, मैं ओ टी पी एंटर करता हूँ। ओ टी पी एंटर करने के बाद लॉगिन पे क्लिक करना है आपको। तो फ्रेंड्स, ये हमारे पास उसका डैशबोर्ड आ गया है Praction Networks का। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा अकाउंट स्टेटस है वो करंटली शो कर रहा है एक्सपायर्ड। तो फ्रेंड्स, ये अभी मेरा जो करंट जो अकाउंट स्टेटस है वो एक्सपायर्ड है। और अगर आप नीचे आते हैं तो फिर यहाँ पे आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन और मिल जाती है जो कि आपके प्लान डिटेल से रिलेटेड है कि आपका प्लान कौन सा चल रहा है अभी, यहाँ पे आपका कौन सा प्लान अभी चल रहा है। जैसे मेरा है अभी 200 Mbps का Data Unlimited है और Unlimited Local STD है। और इसमें यहाँ पे इसका लास्ट रिन्यूअल डेट भी शो कर रहा है, यहाँ पे एक्सपायरी डेट भी शो कर रहा है। अगर आप और नीचे आते हैं तो फिर यहाँ पे आपको कुछ राउटर की डिटेल्स मिलती हैं, जैसे कि राउटर का serial number, O N T serial number मिलता है आपको। यहाँ पे S S I D show करता है आपको और यहाँ पे S S I D password. तो फ्रेंड्स, हमें recharge करने के लिए हमें इस पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है जो कि यहाँ पे है पे नाउ। आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स, इस पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे सबसे नीचे जाना है और यहाँ पे आपको पे पे क्लिक करना है। मैंने पे पे क्लिक कर दिया है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आने के बाद आपको मल्टीपल ऑप्शन मिलते हैं आपको अपने broadband को recharge करने के, जैसे कि अगर आपका कोई सेव्ड कार्ड है तो आप उससे कर सकते हैं, या फिर Paytm वॉलेट से कर सकते हैं, या फिर वॉलेट मोबीक्विक से भी कर सकते हैं। अदर ऑप्शंस में फ्रेंड्स हमारे पास है वीज़ा, मास्टर कार्ड, रुपे एंड मोर, या फिर हमारे पास यूपीआई का भी ऑप्शन है, फ़ोनपे यूपीआई, या फिर गूगल पे यूपीआई, नेट बैंकिंग्स का भी हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। हमें वॉलेट और पे लेटर का भी ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल जाता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे पास एक ऑप्शन मिल रहा है लास्ट में, टू ऑफर्स अवेलेबल, तो एक बार उसको भी आप चेक कर लेना।
ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स मैं जो आपको recharge करके शो करने वाला हूँ, मैं अपने कार्ड से शो करने वाला हूँ। तो मैं सिंपल कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद हमारे पास एक ओटीपी आएगा, यहाँ पे ओटीपी एंटर कर देना है। इसके बाद ओटीपी की एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स मेरा यहाँ पे ऑलरेडी कार्ड एडेड है तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे कोई और कार्ड भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने कार्ड के डिटेल्स एंटर कर लिया है और उसके बाद सिंपल यहाँ पे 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 क्लिक कर देना है। तो मैं पे पे क्लिक करता हूँ। Your payment is being processed. तो फ्रेंड्स पेमेंट कंप्लीट करने के लिए हमें ओटीपी एंटर करना पड़ेगा। मैं ओटीपी एंटर करता हूँ। ओटीपी एंटर करने के बाद फ्रेंड्स पे पे फिर से क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स हमारे पास एक मैसेज आ गया है पेमेंट सक्सेसफुल। इसका मतलब कि हमारा recharge हो चुका है। आप देख सकते हैं मेरे पास मेरे बैंक से भी मैसेज आ गया है कि 588 रुपीज़ के कट चुके हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे पास इसका इनवॉइस भी आ चुका है कि recharge कब हुआ था और नेक्स्ट ड्यू डेट कब है और मेरा प्लान यहाँ पूरा शो कर रहा है। तो फ्रेंड्स ये था पूरा प्रोसेस कि आप Praction Networks का broadband कैसे recharge कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। Please subscribe my channel, please like, please share. Thank you.